हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका यूट्यूब चैनल Amita Steno में। आज जो आपका क्लास होगा वो क्लास 24 होगा। इसमें आपको मैं बताऊंगी ट, त और क के प्रयोग। तो आप video को पूरा देखिए और ध्यान से देखेंगे, एक बार में भी, एक बार में ही आप सीख जाएंगे ट, त और क के प्रयोग को। तो video को शुरू करने से पहले video को लाइक और सब्सक्राइब करना, साथ ही साथ दोस्तों के साथ शेयर ना शेयर करें। चलिए शुरू करते हैं। तो आपके सामने जो ट, त और क है, इसे आप कोई भी, जब भी आपके व्यंजन हो, व्यंजन रेखा, उसको आप आधा कर देंगे तो क्या लगे हुए माने जाते हैं, ट, त और क। जैसे प, ट, प, त या प, क। तो इसे आप देख लेंगे कैसे बनाएंगे। तो इसे आधा कर देना है तो आपको ये लगे हुए माने जाएंगे प, ट, प, त या प, क। तो यहाँ पे प को हमने आधा कर दिया है तो इसे पढ़ेंगे आप प, प, ट, प, त या प, क। अब ट, ट और ट, त या ट, क, तो इसे आपको कैसे लिखना होगा, तो इसी को ट को आपको आधी कर देनी होगी। ट को आधा कर देंगे तो आपको ट, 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 त या ट, क। च को आधा करने से च, ट और च, त या च, क, इसे आप आधी लिख देंगे तो इस तरीका से आपको च का पढ़ सकते हैं। अब म, ट, म, त या म, क, इसे कैसे आप बनाएंगे, तो इसे भी आपको आधी कर देनी है, इस तरीका से आधी लिखनी है। न, ट, न, त या न, क, तो इसे भी आपको आधी इस तरीका से करके आप बना सकते हैं। अगर ये तो आपकी ट, त और क में, लेकिन अगर आरंभ में ह आधा नहीं किया जाता, अगर आरंभ में ह आता है तो उसको आधा नहीं करते हैं, छोटा लिखा जाता था लेकिन ह को आधा नहीं किया जा सकता। लेकिन र या ल, ह के लिए, ह के लिए, ह के लिए र या ल, ह के लिए र या ल, ह के लिए र या ल आधा नहीं, ह के लिए र या ल आंकड़ा लगा हुआ या फिर कवर्ग या कवर्ग, कवर्ग आए तो ह को आधा भी कर सकते हैं। इसमें ही ह को, ये जो ह को है र या ल या कवर्ग, ये तीनों में ही आधा कर सकते हैं। उसके अलावा ह को शुरुआत में आप आधा नहीं कर सकते हैं। आगे देख लेंगे इस तरह के र, यहाँ पे देख लेंगे इस तरह के य, र, ल, व और स, और यहाँ पे हो जाएगा ह। तो क्या हो जाएगा? य, र, ल, व, स और ह को मोटा कर दिया जाए तो इसे ड पढ़ा दी, पढ़ा जाएगा। अगर इसी को आप क्या कर देंगे, मोटा कर देंगे तो आपको क्या पढ़ा जाएगा? ड पढ़ा जाएगा। तो देख लेंगे कि इसे कैसे बनाएंगे। इसी को आपको मोटा कर देना है, य, र, ल, व, स और ह को, तो क्या पढ़ा जाएगा? ड पढ़ा जाएगा। तो जैसे कि आप देख लेंगे कुछ उदाहरण, यहाँ पे य, तो य को आपको इस तरीका से मोटा कर देना है, तो य, य, ये पूरे लिखे जाएंगे य, तो आपको ड पढ़े जाएंगे। अगर र को आप मोटा कर देंगे इस तरीका से र को, तो भी ये ड पढ़े जाएंगे। ल को मोटा कर देना है, व को मोटा कर देना है और स को भी मोटा कर देना है आपको इस तरीका से। स को मोटा कर देना है, ह को आपको मोटा कर देना है, तो क्या पढ़े जाएंगे? ड पढ़े जाएंगे। इस तरीका से आपको ड पढ़े जाएंगे। अब आता है या फिर इसे ड या द दोनों ही पढ़े जाते हैं। अगर इसके अलावा इसी तरह मोटे व्यंजन को आधा कर दिया जाएगा। अब ये जो मोटा व्यंजन है, ये जो आप मोटा लिख रहे हैं, इसी को अगर आप आधा कर देते हैं तो ये जो मोटा व्यंजन है, क्या है? मोटा व्यंजन, जो आप मोटा व्यंजन बना रहे हैं, य, र, ल, व, स, ह, इसे मोटा बना रहे, इसी को अगर आप आधा कर देंगे, क्या कर देंगे? आधा कर देंगे, तो क्या पढ़े जाएगा? तो द पढ़ा जाएगा। आधा करने पे क्या पढ़ा जाएगा? द पढ़ा जाएगा। जैसे कि आप देख लेंगे य, इस तरीका से य, तो यहाँ पे य, इस तरीका से य मैंने बना दिया आधा करके। अब र, र को आधा कर देंगे इस तरीका से र। अब ल, तो ल को आधा करके इस तरीका से बना देंगे तो द पढ़े जाएंगे, द लगा हुआ पढ़े जाएंगे। जैसे कि इसे आप पढ़ सकते हैं य और द, तो इसे आप क्या पढ़ सकते हैं? य और द को, सॉरी य और ड को, तो यड, इसे यड पढ़ सकते हैं, इसे र ड पढ़ सकते हैं। इस तरीका से जितने के साथ लगे हुए हैं तो ड पढ़ सकते हैं। और अगर इसे लिखेंगे तो य और द, इस तरीका से य द और य र य और फिर य सॉरी ल और द, इसे ल और द इस तरीका से इसे ल द पढ़ सकते हैं। और आपके सामने आता है व, या फिर व के साथ भी आप इसे बना सकते हैं। आधे करके आपको ये मोटा कर देना है तो व पढ़े जाएंगे। अब आपको बनाना है स, तो स को स और द, व और द, तो स और द को कैसे बनाएंगे? तो इसे आपको आधे करके एकदम मोटा गहरा कर देना है तो स और द पढ़े जाएंगे। ह को भी आपको कैसे बनाएंगे? तो ह को, तो ह को आपको इसे आधा करके और मोटा कर दे तो ह और द। अगर आपको बनाना है म और द, तो आपको म और द यहाँ पे आप देख लेंगे म और द, तो इसे हमको म और द इस तरीका से गहरा करके बनाएंगे। म न और द, तो न और द गहरा करके बनाएंगे। सॉरी बड़े हो गए, इसे आपको आधी करनी न और द। तो इस तरीका से आपको बनाए जाएंगे द के साथ। अब आपके सामने आता है कि जो मात्रा इस आधे व्यंजन के पहले आती है वह पहले पढ़ी जाती है और जो मात्रा व्यंजन के बाद आती है वह व्यंजन के बाद पढ़ी और लगाई जाती है। जैसे कि आपके सामने देख लेंगे आप, यहाँ पे पेट, सॉरी यहाँ पे आप देख लेंगे पेट, और यहाँ पे मेट और घट। इसे आप कैसे बनाएंगे? तो जो मात्रा पहले पढ़ी जाती है पहले लगाया जाएगा, जो मात्रा बाद में पढ़े जाते हैं वो बाद में लगाए जाएंगे। तो आपको आधे करना है, प को आधे करना है तो प और ट पढ़े जाएंगे। तो इस तरीका से पेट। अब मेट, तो म को आधा कर देंगे तो म और ट लगा हुआ पढ़ा जाएगा, तो इसे आप कैसे पढ़ेंगे? तो मेट। और ओघट, ओघट कैसे बनाएंगे? तो पहले तो लिख लेंगे घ और ट, इसे आधा हमने किया है तो ओ, ओघट, यहाँ पे ओ आया हुआ है तो ओघट, इस तरीका से ओघट ये बनेंगे। अब देख लेंगे कि ल व स म और न र को मोटा कर कर आधा कर देने से द लग जाता है। तो द के लिए तो मैंने नियम बता दिए हैं कि अगर आगे बताना चाहूंगी कि यदि व्यंजन के पहले वृत्त या आंकड़े हैं, व्यंजन के पहले अगर वृत्त या आंकड़ा कोई भी लगता है तो पहले वृत्त या आंकड़े पढ़े जाते हैं। पहले अगर वृत्त या आंकड़ा लगता है तो पहले वृत्त या आंकड़ा पढ़े जाते हैं, फिर मूल व्यंजन जो आप उसके साथ व्यंजन लगा रहे हैं वो उसकी रेखा, फिर आंकड़े की मात्रा पढ़ी जाएंगी और अंत में अर्ध कटे हुए रेखा पढ़े जाएंगे। जैसे कि आप देख लेंगे संकट, संकट, सीम, सीमिट और प्लेट और प्रेट। तो इसे आपको कैसे बनाना है, तो संकट पहले क्या बोलता है कि व्यंजन के पहले आंकड़े लगे हुए हो तो पहले आंकड़े, वृत्त या आंकड़े पहले क्या लिखे जाएंगे, वृत्त या आंकड़े, पहले वृत्त या आंकड़े लगेंगे, उसके बाद क्या लगेंगे, तो फिर मूल व्यंजन, मूल व्यंजन लगेंगे, मूल व्यंजन, उसके बाद क्या लगाए जाएंगे, मूल व्यंजन के बाद तो उसके आंकड़े की उस मात्रा पढ़ी जाएंगी, उसके बाद में आंकड़ा की मात्रा पढ़ी जाएंगी और उसके बाद में अर्ध जो आधे कटे हुए हैं, आधे कटे हुए हैं इसे पढ़े जाएंगे। पहले क्या पढ़े जाएंगे, तो पहले वृत्त या अंक आंकड़ा पढ़े जाएंगे, फिर मूल व्यंजन, फिर आंकड़ा की मात्रा जो होती है वो पढ़े जाएंगे, फिर अर्ध कटे हुए जो है उसे पढ़े जाएंगे। तो इसे कैसे बनाएंगे, तो संकट, तो संकट को कैसे बनाना है, तो इसे कर देंगे संकट, इस तरीका से संकट बनाएंगे आपको, क और ट इसी में लग गया संकट। तो सीमिट, तो सीमिट कैसे बनाएंगे, तो सीमिट, तो इसी में आपको सीमिट इस तरीका से बनाए जाएंगे, स और म यहाँ पे लग गया, ट इसमें लग गया और सीमिट। प्लेट बनाना है तो इस तरीका से प्लेट और प्रेट, तो अब आपके सामने प्रेट बनाना है तो प और र इस तरीका से लिखेंगे और प्रेट इस तरीका से आपके बन जाएंगे। तो ये था आपको कैसे लगाना है, तो इसे इस तरीका से पढ़ेंगे संकट, तो ये आधा जो आ रहा है वो संकट, इस तरीका से आपको पढ़ना है। अब यदि व्यंजन की अंत में, व्यंजन जितने भी है उसके अंत में वृत्त या आंकड़ा हो तो पहले व्यंजन फिर उसके बाद की मात्रा और तब आधा व्यंजन पढ़ा जाता है। अंत में यह वृत्त और आंकड़े भी पढ़े जाते हैं। तो इसे कैसे पढ़े जाएंगे और बनाएंगे, आपके सामने पिनक, बातक और बतख। तो इसमें क्या कहता है कि यदि व्यंजन के अंत में वृत्त या आंकड़ा है तो व्यंजन के अंत में क्या है? वृत्त या आंकड़ा। व्यंजन के अंत में वृत्त या आंकड़ा हो तो पहले व्यंजन पढ़ेंगे। पहले क्या पढ़ेंगे? तो पहले हो जाएगा व्यंजन पढ़ेंगे, फिर उसके बाद में मात्रा, व्यंजन पढ़ेंगे, फिर मात्रा पढ़ेंगे और तब आधा व्यंजन पढ़ेंगे। उसके बाद में ये अर्ध व्यंजन पढ़े जाएंगे। तो इस तरीका से आपको पढ़ना है। तो अब आपके सामने पिनक, तो पिनक को कैसे आपको बनाना है तो देख लेंगे। पिनक बनाने के लिए आपके सामने प नक, इस तरीका से पीनक। अब यहाँ पे बातक, तो पहले बा त में क लगा हुआ है तो इस तरीका से बातक बतख, तो बतख में ब तक, इस तरीका से आपको बनाना है। अब आता है एक व्यंजन में बीच में भी ट और त या क के लिए आधे किए जाते हैं। यह व्यंजन बीच में भी ट, त या क के लिए आधे किए जाते हैं, पर ऐसी दशा में व्यंजन के तीनों स्थान की मात्राएं व्यंजन ही के बाद ट, त या क की मात्राएं अगले व्यंजन के पहले या पहले स्थान लगाई जाती है, अगले व्यंजन के पहले यथा स्थान पर लगाई जाती है। जैसे पहले आप लगाते थे वैसे ही आपको लगानी है, लेकिन बीच में भी ये लगता है। जैसे कि आप देख लेंगे लाटरी, लाटरी, तो यहाँ पे बीच में लगा हुआ है ट, तो यहाँ पे बीच में भी आपको लगाए जाते हैं। अब चटोरा, ये बीच में ट आ रहा है तो बीच में आप लिखेंगे मकड़ी। यहाँ पे क बीच में आ रहा है तो इसे कैसे बनाएंगे? अब पुटकी, ये भी यहाँ बीच में आ रहा है। या फिर आपके सामने सोडा वाटर, तो इसे आप कैसे बनाएंगे? तो लाटरी, लाटरी को कैसे बनाना है आपको? तो पहले ला और ट, यहाँ पे ट लगा हुआ है तो ये जो हो गया ला आधा मैंने कर दिया और री, तो लाटरी, तो यहाँ पे लाटरी, ये आधा मैंने ल को किया है इसलिए ट पढ़े जाएंगे, तो लाटरी इस तरीका से। चटोरा, तो चटोरा, अब यहाँ पे च को मैं आधा कर दूंगी तो ट पढ़े जाएंगे और रा, पहले स के नियम के अनुसार से इसे, इसमें भी मात्रा लगेंगे तो चटोरा, तो इसके साथ नहीं, इसके साथ ये मात्रा चटोरा ऐसे हो गया, और ओ तो ओ इस तरीका से चटोरा। मकड़ी, मकड़ी कैसे लिखे जाएंगे? तो मक और ड़ी, ड़ी, तो यहाँ पे, यहाँ मकड़ी इस तरीका से म को मैंने आधा कर दिया तो क लगा हुआ मकड़ी। ये ट और क के साथ लगेंगे तो पुट की, की, इसे मैंने यहाँ पे पुटकी इस तरीका से बनाएंगे, पुट, पुट की इस तरीका से बनाएंगे। सोडा वाटर, तो सोडा वाटर को कैसे लिखेंगे? सोडा वाटर को बनाने के लिए आपको स और व पूरा लिखाए जाएंगे, व और टर, टर इस तरीका से टर, तो यहाँ पे सो डा, ये गहरे हो जाएंगे, डा डा, तो सोडा वाटर इस तरीका से सोडा वाटर बनाए जाएंगे। आगे देख लेते हैं कि यहाँ इस बात का ध्यान रखना चाहिए, किसी व्यंजन को त या द के लिए आधा तभी करते हैं जब इससे सुचारुता से विचार से अच्छी शब्द संकेत बनने की आशा होती है, अन्यथा नहीं करेंगे। अगर त या त द का प्रयोग हम तभी करेंगे जब आउटलाइन अच्छी से बन सके, अगर नहीं बनती है तो हम इसका पूरा प्रयोग करेंगे। जैसे कि पटरी, यहाँ पे आपको पटरी या बदमाश, तो इसे पटरी, तो पटरी कैसे हम बनाएंगे? तो पूरा लिखेंगे पटरी, पट और री, ये पटरी पूरा लिखेंगे, नहीं तो पटरी इस तरीका से लिखेंगे। बदमाश, बदमाश, बदमाश कैसे लिखेंगे? तो ब द मास, बदमाश इस तरीका से लिखेंगे बदमाश। अगर इस तरीका से आपको बदमाश लिखे जाएंगे। आगे देख लेंगे कि यहाँ त और द आधे के प्रयोग से दोनों संकेत अच्छे बनते हैं। त और द को अगर आधे करके इसका प्रयोग से संकेत अच्छा बनते हैं, अगर त और द को अगर आधा करके संकेत अगर अच्छा बनता है तो इसे फिर पट पटरी या बदमाश, इसे हम कैसे बनाए, बना सकते हैं आधा करके, तो पटरी इस तरीका से बना, इसे गहरा कर देंगे और बदमाश, तो ये बदमाश इस तरीका से बन जाएंगे। अब आपके सामने आता है कि शब्द के अंत में यदि त, ट, द या ड, शब्द के अंत में क्या, शब्द के अंत में क्या आता है, तो आता है त, ट, द या ड या क। क आता है तो उसके बाद मात्राएं आए तो आधे संकेत काम में नहीं आएंगे। अगर इसके बाद में अगर मात्रा आ जाता है तो आधे आधे संकेत नहीं लगाए जाएंगे, आधे संकेत नहीं लगाए जाएंगे और पूरी रेखाएं लिखी जाएंगे। तो जैसे देख लेंगे आप पाठ, पाठ यहाँ पे देख लेंगे, पाठ आपको कैसे लिखना है, तो पाठ ये पूरा लिखा जाएगा पाठ, क्योंकि यहाँ इसके बाद में क्या आया है तो स्वर आया हुआ है, तो पाठ ये दोनों के बीच में स्वर आया हुआ है इसलिए पाठ पूरा लिखेंगे। अब लिखना है पट, अब लिखना है क्या, पट्टी। तो पट्टी को कैसे आप लिखेंगे, तो पट्टी, पट्टी को आपको पूरा लिखना होगा क्योंकि ट और ट इसके बाद में क्या हुआ है, स्वर आए हुए हैं, तो पट्टी इस तरीका से पट्टी लिखना है आपको। अब आता है आपके सामने नट, नट आता है और नट्टी आता है। तो इसे आप नट को कैसे बनाएंगे, तो नट इसे आधा करके बना देंगे, लेकिन टी आता है यहाँ पे, तो इस तरीका का नट्टी इस तरीका से आपको बनाना है नट्टी। अब आपके सामने आता है मोटा, मोट, मोट आता है और मोटी, तो ई आ रहा है यहाँ पे आ रहा है मोटा, तो ओ आ जा रहा है बीच में, तो इसलिए आपको मोटा पूरा बनाना हो, मोट, मोट, तो यहाँ पे इसे आप मोट, इसे आधी करके, लेकिन मोटी ये ट के बाद में भी आ जा रहा है स्वर, तो आपको मोटी, यहाँ पे आपको मोटी इस तरीका से बनाना है। तो उम्मीद करती हूँ कि ये आप समझ गए होंगे ट, त और क के प्रयोग को। तो वीडियो कैसी लगी कमेंट करके आप हमें बताएं, दोस्तों के साथ शेयर करें और वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।